देखते हैं केंद्रीय मंत्रिपरिषद यानी यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। जहाँ पर ज़रूरत होगी मैं थोड़ा व्याख्या कर दूंगा, जहाँ ज़रूरत नहीं होगी मैं वहाँ से आगे चलूँगा। अब देखिए कि केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है, ठीक है ना। केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। जो हमारा केंद्र सरकार है उसका प्रमुख कौन होता है? तो ये प्रधानमंत्री होता है। शब्दों पे ध्यान दीजिएगा, कई बार लोग जो है ना राष्ट्रपति समझ बैठते हैं गलती से, तो वो मैं सब बता चुका हूँ कि ऐसा कैसे होता है। पुराने वीडियोज़ को देखिएगा, आपको मिल जाएगा। प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा। अब यहाँ पर देखिए, प्रधानमंत्री जो भारत का होता है ना, वो इलेक्टेड नहीं होता है, वो सिलेक्टेड होता है। यानी प्रधानमंत्री का जो है चुनाव के जरिए प्रधानमंत्री नहीं चुने जाते हैं। मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री दोनों ही चुनाव के द्वारा नहीं चुने जाते हैं। इन सब का क्या क्या होता है? तो इन सबों की नियुक्ति होती है। राज मुख्यमंत्रियों की नियुक्ति कौन करते हैं? तो राज्यपाल। और प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करते हैं? तो राष्ट्रपति। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितने वर्ष है? तो पच्चीस वर्ष। पच्चीस वर्ष का व्यक्ति भी भारत का प्रधानमंत्री बन सकता है। यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हैं तो वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में मतदान नहीं कर सकेंगे। जैसे मनमोहन सिंह थे ना, मनमोहन सिंह जो थे राज्यसभा के सांसद थे और वो प्रधानमंत्री बन जाते थे, ठीक है। तो वो अगर अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता तो वो अपने पक्ष में अपना वट मत नहीं दे सकते थे। बस यही फर्क होता है राज्यसभा के प्रधानमंत्री का और लोकसभा के प्रधानमंत्री का। अगर मोदी जी के खिलाफ अगर अविश्वास प्रस्ताव आता है तो मोदी जी अपने हक में मत दे सकते हैं। संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके अधीन होती है? तो ये होती है प्रधानमंत्री के अधीन। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए लोकसभा सदस्यों की न्यूनतम कितनी संख्या होनी चाहिए? तो पचास होनी चाहिए। न्यूनतम संख्या पचास होनी चाहिए, तभी अविश्वास प्रस्ताव आगे जाएगा। भारत का प्रधानमंत्री सामान्यतः किस सदन का सदस्य होता है? तो सामान्यतः लोकसभा का होता है, लेकिन राज्यसभा के सदस्य भी प्रधानमंत्री बन सकते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 75 प्रधानमंत्री व अन्य मंत्रियों की नियुक्ति मंत्रिपरिषद के आकार एवं उत्तरदायित्व का निर्धारण करता है। मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री सहित लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। यह प्रावधान इक्यानवा नाइन्टी फर्स्ट संविधान संशोधन 2003 के द्वारा किया गया है। मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री सहित लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। यह नियम बनाया गया है इक्यावन नाइन्टी वन व संविधान संशोधन 2003 के द्वारा। संसद का सदस्य नहीं होने पर भी कोई व्यक्ति अधिकतम कितने माह तक केंद्रीय मंत्री रह सकता है? तो छः माह तक। छः माह के बाद जो है उसको या तो राज्यसभा का सांसद बनना होगा, अन्यथा जो है उस, उसको कहीं से इलेक्ट होके आना पड़ेगा।
आगे देखते हैं हम लोग, मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो संसद के प्रति। मंत्रिपरिषद जो है वो किसके प्रति उत्तरदायी होती है? संसद के प्रति उत्तरदायी होती है मंत्रिपरिषद। भारत के संविधान ने किस अनुच्छेद के तहत यह प्रावधान किया गया कि प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति पर कोई प्रतिकूल प्रभाव न पड़े? ये क्या है? अनुच्छेद दो सौ सत्तावन के तहत। देखिए इसको फिर से पढ़िए। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के में यह प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति पर कोई प्रतिकूल प्रभाव न पड़े? ये किया गया है अनुच्छेद दो सौ सत्तावन के द्वारा। ये नहीं होना चाहिए कि मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के बीच में हमेशा टकराव बना रहे, इसलिए ये किया गया है। लाभ के पद यानी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का निर्धारण संसद एवं राज्य विधानमंडल द्वारा किया जाता है। लाभ के पद यानी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का निर्धारण संसद एवं राज्य विधानमंडल द्वारा किया जाता है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन कार्य करती है? तो विधायिका के। कार्यपालिका जो है वह विधायिका के अधीन कार्य करती है। नेहरू की कैबिनेट में पहले गृह मंत्री तथा बाद में रक्षा मंत्री कौन बने? तो ये बने थे कैलाश नाथ काटजू। नेहरू की कैबिनेट में पहले गृह मंत्री तथा बाद में रक्षा मंत्री बने थे कैलाश नाथ काटजू। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री बने थे श्री आर के शनमुगम चेट्टी। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री थे श्री आर के शनमुगम चेट्टी। भारत के किस प्रधानमंत्री का विदेश में आकस्मिक निधन हो गया? ताशकंद में डेथ हो गया था लाल बहादुर शास्त्री जी का। ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल डेथ थी। अपने प्रधानमंत्रित्व काल में कौन सा नेता एक बार भी संसद में उपस्थित नहीं हुआ? तो ये थे चौधरी चरण सिंह, किसानों के नेता थे ये। तो अपने प्रधानमंत्रित्व काल में एक बार भी ये संसद में उपस्थित नहीं हो पाए। ये झंडा फहरा पाए थे कि नहीं, ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है ना। गूगल से इसका सर्च कर लीजिएगा, मुझे भी पता रहे कि आप लोग देखते हैं या नहीं। सिर्फ कार्यकाल देख लीजिएगा ना, तो ही आपको पता चल जाएगा कि उन्होंने झंडा फहराया था या नहीं फहराया था। चलिए, संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन तीन में प्रथम बारी शब्द का प्रयोग किया गया है मंत्रिमंडल का। श्वेत पत्र यानी व्हाइट पेपर भारत से संबंधित आधिकारिक दस्तावेज है। श्वेत पत्र जो है वो भारत से संबंधित आधिकारिक दस्तावेज है। संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसके प्रतिवेदन पर आधारित था? तो ये था गोपाल स्वामी आयंगर के प्रतिवेदन पर। संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसके प्रतिवेदन पर आधारित था? गोपाल स्वामी आयंगर के प्रतिवेदन पर। अब देखते हैं मंत्रिपरिषद तथा मंत्रिमंडल में अंतर को देख लेते हैं कि मंत्रिपरिषद क्या होती है यानी काउंसिल्स क्या होती है और मंत्रिमंडल यानी कैबिनेट क्या होती है। तो मैं ऐसा करता हूँ कि पहले मंत्रिपरिषद सब बता देता हूँ, फिर मंत्रिमंडल सब बता देता हूँ। अंतर आप खुद ही देख लीजिएगा लाइन बाय लाइन। चलिए मैं लाइन बाय लाइन बता देता हूँ। कैबिनेट स्तर के मंत्री, राज्य स्तर के मंत्री एवं उपमंत्री, ये सब इसमें शामिल होते हैं। कैबिनेट स्तर के मंत्री भी, राज्य स्तर के मंत्री भी और उपमंत्री भी सब इसमें शामिल होते हैं। मंत्रिमंडल में केवल कैबिनेट स्तर के मंत्री ही शामिल होते हैं। जो कैबिनेट स्तर के मंत्री होते हैं वही मंत्रिमंडल में शामिल होते हैं। मंत्रिपरिषद में सब आ जाते हैं, उपमंत्री भी, राज्य मंत्री भी। दूसरा, यह एक संवैधानिक निकाय है जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद 74 व 75 में किया गया है। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन में मंत्रिमंडल शब्द को जोड़ा गया, जो संविधान के मूल पाठ में नहीं था। समझ गए? चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन में मंत्रिमंडल शब्द को जोड़ा गया, जो संविधान के मूल पाठ में नहीं था। सैद्धांतिक रूप से मंत्रिपरिषद को संघ की समस्त कार्यपालिका शक्तियां प्राप्त है, परंतु मंत्रिमंडल द्वारा इसके कार्यों का निर्धारण किया जाता है। सैद्धांतिक रूप से मंत्रिपरिषद को संघ की समस्त कार्यपालिका शक्तियां प्राप्त है, परंतु मंत्रिमंडल द्वारा इसके कार्यों का निर्धारण किया जाता है। व्यवहारिक रूप में मंत्रिमंडल सदैव मंत्रिपरिषद की शक्तियों का ही प्रयोग करता है और मंत्रियों के कार्यों का निर्धारण करता है। मंत्रिमंडल द्वारा चलाए गए नीतिगत निर्णयों का क्रियान्वयन मंत्रिपरिषद द्वारा किया जाता है। नीतिगत निर्णयों को क्रियान्वित करने के लिए मंत्रिपरिषद को निर्देश देता है तथा निर्णयों के क्रियान्वयन की निगरानी भी करता है। देखिए, इसमें कई सारी चीज़ें हैं। इसमें यह है कि जो कैबिनेट मंत्री होते हैं ना, वो अपनी जो गोपनीय मीटिंग्स होती है और टॉप सीक्रेट मीटिंग्स, उसमें कैबिनेट मंत्री ही मेन होते हैं, ठीक है ना। और जो मंत्रिपरिषद के बाकी जो मंत्री होते हैं वो उतने गोपनीय बातें उनको नहीं बताई जाती। फिर मंत्रिमंडल के के पास कुछ स्पेशल पावर होती है। अब यहाँ पर जितने उप मंत्री होते हैं ना, उप मंत्री जितने होते हैं, उप प्रधानमंत्री भी, उनको नियम से होना चाहिए मंत्री परिषद के सदस्य, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आप सरदार वल्लभ भाई पटेल के टाइम से देख लीजिए तो जो उप प्रधानमंत्री थे संजय, खास करके वो उप नाम से पहले तो उप लगा हुआ था, लेकिन वो कैबिनेट के सदस्य थे। तो कैबिनेट के सदस्य में किसको शामिल किया जाए, नहीं शामिल किया जाए, ये समझ लीजिए कि प्रधानमंत्री का विशेषाधिकार हो जाता है। तो मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, और जो एक मंत्री होता है ना, वो व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है, ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।